Hello everyone, welcome back to my channel PK Kala. Friends, आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूँ is am are के ऊपर कुछ practiceworksheets. ये वर्कशीट्स बच्चों के लिए बहुत ही हेल्प करेंगी प्रैक्टिस पर्पस से। फ्रेंड्स, is am are कैसे हमने बच्चों को समझाना है और कहाँ पे हम is am are का यूज़ करेंगे, ये मैं ऑलरेडी चैनल पर वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लेना फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना। जो लोग नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहली वर्कशीट बहुत ही सिंपल वर्कशीट बनाई है फ्रेंड्स मैंने। इसमें क्या करना है, fill the space with correct answer. जैसे मैंने यहाँ पर is लिखा है, आर लिखा है और एम, और यहाँ पर मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं। तो इन वर्ड्स को आपने इसमें देखना है, Is के साथ आएगा वो वर्ड या आर के साथ या एम के साथ। यहाँ एरो लगाया मैंने, जैसे कि Is, Is कहाँ पे यूज़ होगा, कौन से वर्ड के साथ यूज़ होगा। जैसे सीमा है तो सीमा क्या है, गर्ल है, नाउन है, एक नेम है, तो क्या सीमा के साथ क्या आएगा, सीमा Is. सीमा के साथ क्या लगेगा, Is लगेगा। तो यहाँ हम सीमा लिखेंगे। Next word is you. You कहाँ पर आएगा, यू के साथ हमने क्या बताया था, आर यूज़ करेंगे। जब भी जहाँ हम यू दिखा हुआ देखेंगे वहाँ हम आर यूज़ करेंगे। तो आर यहाँ पर लिखा है हमने और यहाँ हम लिखेंगे you. Next word is goats. Goats मतलब क्या है, एनिमल्स हैं, और ये क्या है, प्लूरल नाउन। तो क्या, अ, कहाँ यूज होगा ये, आर में। गोट्स आर प्लूरल नाउन है, इसलिए यहाँ पर आर के अंदर आएगा यहाँ पर। Next word is we. We मतलब हम, जहाँ पर we use, we होगा वहाँ पर हम आर यूज करेंगे। तो यहाँ एक लिख दिया हमने वी। नेक्स्ट वर्ड क्या है, रोहित। तो रोहित के साथ क्या लगेगा, Is आएगा, आर आएगा या एम आएगा, Is आएगा। रोहित Is, क्योंकि ये नेम है एक बॉय का। Now come to the next word Sunita. Sunita जो है एक गर्ल का नेम है, तो सुनीता के साथ क्या यूज होगा, Is. उसके बाद it. It जो है, इट के साथ क्या यूज करेंगे हम, Is करेंगे, आर करेंगे या एम। इट के साथ हम Is use करेंगे, तो it is. Next word is I. I के साथ हमेशा क्या लगता है, एम, तो यहाँ आई आ गया, I am. He ही के साथ क्या लगता है? Is तो यहाँ ही आ गया। नेक्स्ट वर्ड she तो शी भी इज़ वाले कॉलम में आएगा। ही और शी के साथ क्या लगेगा? Is किसी का नेम होगा बॉय का या गर्ल का, तब भी is use करेंगे। इट के साथ भी इज़ आएगा। अब नेक्स्ट वर्ड देखते हैं बैग्स बैग्स क्या है? कोई थिंग है मतलब कोई चीज़ है और बैग में ये क्या लिखा है? बैग्स लिखा है मतलब प्लूरल नाउन हो गया। तो बैग्स के साथ हम क्या यूज़ करेंगे? इज़ करेंगे आर करेंगे या एम करेंगे? आर यूज़ करेंगे। बैग्स आर तो यहाँ हम बैग्स लिखेंगे। नेक्स्ट वर्ड क्या लिखा है? दे। दे के साथ क्या आएगा? आर तो यहाँ दे आ गया। तो इस तरह से फ्रेंड्स देखिए, ये वर्कशीट हमने कंप्लीट कर ली। अब हम आते हैं आज की नेक्स्ट वर्कशीट पर। इसमें क्या करना है? Fill in the blanks using is am are. क्या करना है? सबसे पहले जो हमने सेंटेंसेस लिखे हैं फिलिंग the blanks हैं, इसमें से is am are हमें चूज करके इन फिलअप्स को फिल करना है। तो फर्स्ट सेंटेंस हमारा क्या है? The dog dash barking. Dog क्या है? एक एनिमल है, सिंगुलर नाउन, और डॉग के साथ क्या आएगा फिर? इज आएगा, एम आएगा या आर? इज आएगा। एक है डॉग, इसलिए इज को यहाँ पे हमने टिक किया और यहाँ पर लिख दिया हमने इज, मतलब is am are में से हमने चूज करके फिलअप में इज फिल कर दिया। उसके बाद वी डैश प्लेइंग, वी के साथ तो हमेशा आर बताया मैंने, तो हम आर लिखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट फिलअप पे आते हैं, इट डैश अ बैग, तो क्या आएगा? इट के साथ क्या यूज होगा? Is. It is a bag. They dash going to park, मतलब दे के साथ क्या बताया था मैंने? आर यूज करेंगे, तो यहाँ लिखेंगे हम are. Children dash flying kite, children मतलब एक से ज़्यादा बच्चे हैं, प्लूरल नाउन हो गया, और चिल्ड्रन के साथ क्या आएगा? Are. Children are flying kite, यहाँ आर पे टिक करेंगे। This dash a beautiful picture, यह एक ब्यूटीफुल पिक्चर है, तो दिस के साथ क्या आएगा? इज। दिस होगा या दैट होगा तो वहां भी इज ही यूज होगा। This is a beautiful picture. Bag dash very heavy, bag क्या है? बहुत भारी है, तो बैग क्या है? सिंगुलर नाउन, एक ही बैग है, तो बैग के साथ क्या आएगा? Is. Bag is very heavy. Fish dash a water animal, fish कौन है? एनिमल, तो फिश के साथ क्या आएगा? Is. Fish is a water animal.
I dash a girl, तो आई के साथ क्या आएगा friends? Am. I am a girl. तो इस तरह से फ्रेंड्स आप ये वर्कशीट भी बच्चों को फिलअप्स के थ्रू करवा सकते हैं इस एम आर के ऊपर। अब आते हैं हम आज की नेक्स्ट वर्कशीट पर। चूज द करेक्ट वर्ब। जो इज एम आर है वो हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं, तो इनमें से मैंने कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं, उसमें मैंने ऑप्शन दिए हैं इज एम आर एस, इस तरह से दिए हैं। तो उस सेंटेंस में कहाँ पर इज लगेगा, एम या आर, वहाँ पर आपको टिक करना है। फर्स्ट सेंटेंस क्या लिखा हुआ है? She is am a girl. Is भी लिखा है, एम भी लिखा है, स्लैश डाल के लिखा है ना, तो शी के साथ क्या आएगा? इज आएगा या एम? बस टिक करना है ओनली। तो शी के साथ इज आएगा, she is a girl. इस तरह से बच्चे से टिक करवाना है। चिल्ड्रन आर एम भी लिखा हुआ है यहाँ पे, प्लेइंग इन द यार्ड। तो चिल्ड्रन क्या है? एक से ज़्यादा है, प्लूरल नाउन, तो चिल्ड्रन आर, यहाँ पर आर को टिक करेंगे हम। डॉग, और डॉग के साथ यहाँ पे क्या लिखा है हमने? आर भी लिखा है, इज भी लिखा है। अ पेट एनिमल, तो डॉग क्या है? एनिमल है और एक है, तो dog is a pet animal. Next, we am या आर रेडी टू प्ले, तो बच्चा इसमें क्या लिखेगा? वी आर, वी के साथ आर आएगा। शी आर इज क्राइंग, तो आर आएगा या इज आएगा? शी इज क्राइंग, ही और शी और इट के साथ तो हमेशा इज लगेगा। द कैट एम या इज फैट, कैट कौन है? एनिमल है और एक है, तो द कैट इज फैट। है दे, दे के साथ इज आएगा या आर? आर आएगा, तो दे आर सिस्टर्स, तो आर को हम ऐसे टिक करेंगे। नेक्स्ट आई, आई के साथ तो हमेशा एम आएगा, तो I am a good person. A frog am या is on the log, frog क्या है? एनिमल है, तो a frog is on the log. तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अगर बच्चे का लिखने का मन ना करे तो सिंपली आप टिक वाला इस तरह से ऑप्शन के ये बना सकते हैं सेंटेंसेस, और बच्चा सिंपल देखकर सेंटेंस रीड करके प्रैक्टिस कर सकता है इज एम आर की और टिक करता जाएगा उसे। सो फ्रेंड्स आप भी इस तरह से बच्चों से इज एम आर की प्रैक्टिस करवा सकते हैं। और अगर वीडियो आपको मेरा हेल्पफुल लगा हो फ्रेंड्स, पसंद आई हो वर्कशीट, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना, शेयर ज़रूर करना। और साथ में फ्रेंड्स जो लोग वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हम तब तक और अच्छे इंटरेस्टिंग Videos में। Till then bye bye and take care.